टीम इंडिया ने इंग्लैंड को 68 रन से हरा के 10 साल बाद फाइनली Final में जगह बना ली है। 2022 का एडिलेड का बदला आज गयाना में लिया गया। इंडिया टॉस हार के पहले बल्लेबाजी करने आया। 170 प्लस का हमने टारगेट दिया इंग्लैंड को और फिर हमने धराशाही कर दिया इंग्लैंड की। जो बात करते हैं कि इतने आक्रामक बल्लेबाजी है, उन्होंने ऐसा स्टैंडर्ड सेट किया है, वो कर लिया, ये कर लिया, सबको धराशाही करते हुए हमारे स्पिनर्स का बोलबाला रहा। कुलदीप और अक्षर ने तीन तीन विकेट लिए, Bumrah ने भी अच्छी गेंदबाजी करी और इसके बदले हम पहुंच गए हैं Final में। Final में क्या होगा, कैसे होगा, कब मैच है, सब डिस्कशन होगा, लेकिन सबसे पहले तारीफ़ करेंगे Rohit Sharma की। कप्तान लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट 50 बनाते हैं, Suryakumar Yadav के साथ अच्छी पार्टनरशिप करते हैं। रेन का ब्रेक आता है, उसके बावजूद मोमेंटम नहीं टूटने देते हैं टीम का और एक टीम को अच्छे स्कोर तक ले जाते हैं। हार्दिक पांड्या की तारीफ होगी। रविंद्र जडेजा, जिनकी परफॉर्मेंस की सबको उम्मीद थी भाई रविंद्र जडेजा की परफॉर्मेंस कब आएगी, उन्होंने भी आज परफॉर्म किया, इंपॉर्टेंट रन्स किए। Axar Patel ने लास्ट में एक छक्का लगाया, यानी कि हर एक बंदे का कंट्रीब्यूशन आ रहा है। Virat Kohli आज रीस Topley को छक्का लगाते हैं, फिर RCB के उनके टीममेट रीस Topley से वो आउट हो जाते हैं अगली बॉल पर, तो वो फॉर्म में नहीं लग रहे। लेकिन बिना Virat Kohli के कंट्रीब्यूशन के अगर टीम इंडिया किसी आईसीसी टूर्नामेंट के Final में पहुँच रही है तो ये बहुत बड़ी बात है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। Rohit Sharma जैसे कहा कप्तानी पारी, पिछले मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हमने देखा था बहुत ही बेहतरीन खेले थे, आज फिर से एक बहुत ही बेहतरीन पारी आई है और Final में जाते हुए हम उम्मीद करते हैं कि Rohit Sharma के साथ Virat Kohli भी टिकेंगे। साउथ अफ्रीका के खिलाफ रात को आठ बजे इंडियन समय अनुसार साउथ अफ्रीका के खिलाफ Barbados में मुकाबला होगा। Barbados वही मैदान है जहां हमने अफगानिस्तान को एक तरफा अंदाजे से हराया था और यही साउथ अफ्रीका की टीम अफगानिस्तान को हरा के आ रही है। पूरा बिल्डअप करेंगे, पूरा प्रीव्यू हम आगे आने वाले एक दो दिन जो बचे हैं Final के उसमें ज़रूर करेंगे। लेकिन अगर आज के मैच में वापस आएँ तो जैसे हमने बात करी कि मैच चालू हुआ, थोड़ा देरी से शुरू होता है, वेट आउटफील्ड होती है, फिर बारिश आती है थोड़े टाइम के बाद में, जब इंडिया के दो विकेट जल्दी गिर जाते हैं पंत और कोहली के, उसके बाद जिम्मा संभालते हैं Suryakumar Yadav. Suryakumar Yadav की भी एक बहुत बड़ी पारी ड्यू थी एक इंपॉर्टेंट मैच में, एक इंपॉर्टेंट आईसीसी के मैच में Suryakumar Yadav नहीं चल पा रहे थे। हम कई उन कई जगह से उनका क्रिटिसिज्म ये सुनते हैं, लेकिन आज वो आते हैं, अच्छी स्ट्राइक रेट पे रन्स करते हैं और पूरा कंट्रोल में दिखते हैं। उसके बाद में जब टीम को ज़रूरत थी तो हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, Axar Patel, इनके इंपॉर्टेंट रन्स आते हैं। जब इंग्लैंड की टीम चेस करनी आती है 170 प्लस का टारगेट, तो टॉस जीती थी इंग्लैंड, उन्होंने चेस करने का खुद ये निर्णय लिया था। लेकिन हम क्या देखते हैं कि काफ़ी दबी हुई शुरुआत इंग्लैंड करती है। जॉस बटलर शुरुआत में ट्राई करते हैं कि वो अर्शदीप को अटैक करें, दो तीन चौके भी लगाते हैं अर्शदीप की गेंदबाजी पे, लेकिन उसके बाद हमारे जो सबके फेवरेट हैं जसप्रीत Bumrah, वो फिल सॉल्ट को आउट करते हैं जब वो पाँच रन के निजी स्कोर पर होते हैं और वहाँ से शुरू होता है पतन। अगर आप इनका फॉल ऑफ विकेट देखेंगे इंग्लैंड का तो एक के बाद एक, एक के बाद एक विकेट गिरे। पावर प्ले में सिर्फ 39 रन से कर पाए तो और 170 चेस करते हुए 39 रन कुछ भी नहीं होते।
उसके बाद हमारी पूरी बॉलिंग की बात करें तो जॉस बटलर को आउट किया अक्षर पटेल ने, मोइन अली को आउट किया अक्षर पटेल ने और अक्षर पटेल ने एक और जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट विकेट लिया जॉनी बेरिस्टो का। तो ये एक ओपनर और दो मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज आउट करके अक्षर पटेल ने इंग्लैंड की टीम की जो कमर है वो तोड़ के रख दी। फिर आते हैं हमारे कुलदीप। कुलदीप ने भी तीन विकेट लिए। Man of the match Axar Patel थे, उनके कुछ इंपॉर्टेंट रन्स भी थे और तीन विकेट आए। Bumrah जैसे मैंने कहा कि शुरुआत में फिल सॉल्ट और लास्ट में जाते जाते जोफ्रा आर्चर का उन्होंने विकेट लिया। एक समय पर लग रहा था कि शायद से इंग्लैंड कम बैक कर सकता है, लेकिन जब तीसरा विकेट जॉनी बेरिस्टो का गिरा उसके बाद में जैसे ताश के पत्तों की तरह इंग्लैंड की टीम ढह गई। Rohit Sharma leading from the front, काफ़ी अच्छा उनका प्रदर्शन रहा है with the bat in hand और अगर कैप्टनसी की बात करें तो भी, क्योंकि इस टूर्नामेंट में हमने अक्सर देखा है टीम इंडिया अंडर प्रेशर आई है। इंडिया एक भी मैच नहीं हारी है लेकिन अंडर प्रेशर टीम इंडिया आई है। भले आप यूएस वाला मैच उठा के देख लें जहां पर एक समय पंत के विकेट के गिरने के बाद में ऐसा लग रहा था कि भाई क्या यहाँ से वही हो सकता है जो पाकिस्तान के साथ इस यूएसए की टीम ने किया। उसके बाद पाकिस्तान वाला मैच जहां पर एक समय क्रूज़ कर रहा था पाकिस्तान, वहां पे बॉलिंग चेंजेस आते हैं, Bumrah अपनी क्लास दिखाते हैं और हम वो मैच जीतते हैं। कंपेरेटिवली अगर देखा जाए तो अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया को हमने आसानी से हराया, वैसा ही गया है आज का मैच। अब सामने है हमारे साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका हरा के आ रही है अफ़गानिस्तान को, उनके पास भी बहुत ही अच्छी बैटिंग है जैसे इंग्लैंड के पास थी। आज हमने इंग्लैंड को हराया, उम्मीद करते हैं साउथ अफ्रीका को भी इस तरीके से हराएंगे। जो सबसे मेन पावर इस समय साउथ अफ्रीका की बनी हुई है वो है उनकी गेंदबाजी, तेज़ गेंदबाजी जो उनके पास में है। नोकिया, रबाड़ा, ये सब जो है एकदम फॉर्म में लग रहे हैं। इंडिया के पास भी अर्शदीप, Bumrah, हार्दिक पांड्या तीसरे पेसर के रूप में खेल रहे हैं। हालांकि आज उनको इतना मौका नहीं मिला, लास्ट में एक ओवर करने आए थे उसमें भी रन आउट हो गए। तो हमने अंडर प्रेशर रखा इंग्लैंड को, रन आउट भी किए। मोइन अली को हमने देखा जिस तरीके से स्टंपिंग ऋषभ पंत ने करी, उनको पता ही नहीं था बॉल कहाँ है। तो जितनी बेहतरीन ये टीम दिख रही है वो ऑन पेपर, उतना ही बेहतरीन इनका परफॉर्मेंस आ भी रहा है। T20 World Cup अक्सर हमारे जो है सर का दर्द बना रहता है। 2014 में हम फाइनल खेले थे, युवराज सिंह लेजेंडरी जिनकी वजह से हम 2007 का फाइनल जीते थे, वो उनकी एक बहुत ही धीमी पारी आती है, श्रीलंका वो कप उठा लेता है। 2016 टीम इंडिया अपने घर पे वानखेड़े में सेमीफाइनल हारी थी वेस्ट इंडीज़ से, आखिरी ओवर आप सभी को याद होगा Virat Kohli डाल रहे थे। उसके बाद में 2022 के हम सेमीफाइनल में पहुंचते हैं, वहाँ पे हम इंग्लैंड को 10 विकेट से जो है हमारे हाथों हार लगती है। उसके बाद में एक अच्छा बदला लिया गया है, 10 विकेट से हम हारे थे उस दिन, आज 10 विकेट पूरे लिए। रात के करीबन टू थर्टी नाइन, दो चालीस हो रहे हैं और एक्साइटमेंट अभी तक संभल नहीं रही है। तब वीडियो रिकॉर्ड कर, करने की कई बार सोची, फिर सोचे क्या बोले क्या बोले, लेकिन मैंने कहा चलो फाइनली अब एक वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। इनिशियल जो हमारे एक्सप्रेस इंप्रेशन है वो देते हैं, उसके बाद में एक लंबा लाइव करेंगे, एक डिटेल में पूरा रिव्यू करेंगे, तो हमारे साथ जुड़ेगा लाइव के अंदर। लेकिन आपको टीम इंडिया की क्या परफॉर्मेंस लग रही है वो बताइए। Virat Kohli फॉर्म में नहीं लग रहे हैं, क्या उनका एक बड़ा स्कोर ड्यू है फाइनल के लिए? उम्मीद करते हैं हो, क्योंकि विराट कोहली अभी तक अपने करियर में सब कुछ जीत चुके हैं। हाँ, लोग कहेंगे भाई IPL ट्रॉफी नहीं जीते, लेकिन अगर इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो भले कोई इंडिविजुअल अवार्ड हो या टीम अवार्ड हो, वो जीत चुके हैं। लेकिन एक जो उनके ट्रॉफी कैबिनेट से एक ट्रॉफी रह रही है वो है T20WorldCup की। तो Rohit Sharma, राहुल द्रविड़, विराट कोहली, ये सब एक T20WorldCup डिजर्व करते हैं। Rohit Sharma अपना पहला T20WorldCup 2007 में खेले थे, वो इंडिया का पहला एडिशन था T20WorldCup में, पूरी वर्ल्ड का ही पहला एडिशन था, वो इंडिया जीता था। उसके बाद 2014 के हम फाइनल में हारे थे और अब 2024 जो 10 ईयर चैलेंज आजकल काफ़ी मीम चलता है, जो आजकल काफ़ी ट्रेंड में कि भाई 10 ईयर चैलेंज, तो उसमें 10 ईयर चैलेंज देखिए, जहां एमएसधोनी की कप्तानी में हम गए थे फाइनल में 2014 के अंदर, 2024 में अब फाइनली अब हम Barbados में खेलेंगे फाइनल। काफ़ी कुछ चीज़ें हैं बात करने को, लेकिन अभी के लिए साउथ अफ्रीका के खिलाफ हमें खेलना है 8 बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम शनिवार को। इसके लिए रिजर्व डे भी है, Barbados में बारिश की भी संभावना है, क्या फोरकास्ट रहता है सबके बारे में बातचीत होगी, लेकिन अभी के लिए काफ़ी खुश हैं हम, मतलब कि कई देर से हम सोच रहे थे भाई वीडियो करें, लाइव करें, क्या करें, लेकिन चलिए आपके साथ लाइव ज़रूर जुड़ेंगे आज शाम को। तब तक के लिए गुड बाय और इन्जॉय कीजिए, ये दिन बार बार नहीं आते। आज जो आपने विक्ट्री देखी है वो आप याद करेंगे, भाई मैं उस दिन वहाँ था, मैंने इस जगह पर ये मैच देखा था। और अगर ये सब कुछ ठीक रहता है और इंडिया ये वर्ल्ड कप जीत जाता है तो 11 साल का सूखा ख़त्म होने के लिए सिर्फ एक जीत दूर है। नवंबर 2023 19 तारीख थी जब हम वो सूखा ख़त्म करने के काफ़ी नज़दीक थे, लेकिन उस दिन सामने खड़ी थी ऑस्ट्रेलिया। वो उस दिन टॉस जीते थे, उन्होंने पहले गेंदबाजी का फैसला किया था। आज टॉस जीता इंग्लैंड, उन्होंने पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। उस दिन भी Rohit Sharma ने कहा था कि भाई हम तो बैटिंग ही करना चाह रहे थे, लेकिन वो हमारे ऊपर उतना हावी पड़ गया डिसीजन कि ऑस्ट्रेलिया टॉस जीत गया था। लेकिन आज ये टीम सीख के आई है। हम कहते हैं ना हार से आप सीखते हैं, तो इस टीम ने हार से सीखा है। जो पिछली बार प्रेशर के तले दब गए थे, आज खुल के खेले हैं। हाँ, शुरुआत में दिक्कत हुई जब आपके 2 विकेट जल्दी गिर गए थे, लेकिन सूर्या और रोहित ने निडर होकर बल्लेबाजी करी। ये होता है कि आपको एक फाइनल जीतने से पहले एक फाइनल हारना ज़रूरी है। आप वो फाइनल हारे, उससे आप सीखे हैं और अब आप सिर्फ एक, एक जीत, साउथ अफ्रीका भी सोच रहा होगा भाई हमारे पास भी एक चांस है फाइनली एक वर्ल्ड कप जीतने का, क्योंकि आज तक वो भी कोई ओडीआई या T20WorldCup नहीं जीते। लेकिन इंडिया इतना बड़ा क्रिकेट प्रेमी देश, 11 साल से कोई ट्रॉफी नहीं जीता है। उम्मीद करते हैं एक जीत वो फाइनली आ जाए और हमारा जो सबका फैंस का दुख है, जो इतना बड़ा सूखा है, वो ख़त्म हो जाए। फाइनली ये वो मौका आ चुका है। उम्मीद करते हैं सब हो, सब प्रे कीजिए और सब अपनी टीम के पीछे लग जाइए। तो आज के, आज हमारी तरफ से इतना ही, मिलते हैं आपसे लाइव में, ज़रूर जुड़िएगा। तब तक के लिए गुड नाइट।